4 जुलाई को अमेरिकी स्वतंत्रता दिवस होता है। अमेरिका इस दिन आज़ादी का अपना पर्व मनाता है, क्योंकि 4 जुलाई 1776 को आधिकारिक रूप से कांग्रेस, अमेरिकी कांग्रेस के द्वारा अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया गया था। तो 4 जुलाई को अमेरिका की स्वतंत्रता दिवस इस दिन मनाया जाता है अमेरिका का। गुरुग्राम हरियाणा में स्टार्टअप 20 शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ। स्टार्टअप 20 ये जी ट्वेंटी देशों के स्टार्टअप्स का एक सम्मेलन है, स्टार्टअप के प्रतिनिधियों का सम्मेलन है। कहाँ आयोजित हुआ? गुरुग्राम हरियाणा में। ग्लोबल पीस इंडेक्स, वैश्विक शांति सूचकांक 2023, जो कि एक देशों के लिए प्रतिवर्ष जारी होता है, किसके द्वारा जारी होता है? सिडनी ऑस्ट्रेलिया स्थित संस्था आईईपी के द्वारा, Institute of Economic and Peace के द्वारा जारी होता है। इस क्रम में ये सत्रहवां संस्करण है। 2006 में पहली बार ये जारी हुआ था। चौरासी देशों में सुधार दर्ज किया गया है पीस इंडेक्स में, वहीं उन्यासी देशों में गिरावट देखी गई है शांति में। इसके साथ ही इसका एक निष्कर्ष ये है कि हिंसा से जो हिंसा होती है तमाम तरह की, विश्व की जीडीपी को बारह दशमलव नौ प्रतिशत नुकसान होता है, लगभग तेरह प्रतिशत नुकसान होता है। इस सूचकांक में पहले स्थान पे आइसलैंड है, दूसरे पे डेनमार्क है, तीसरे पे आयरलैंड है, चौथे पे न्यूजीलैंड है, पांचवें पे ऑस्ट्रिया है। ये पाँच जो है दुनिया के सबसे शांतिपूर्ण देश हैं। भारत की स्थिति में सुधार देखा गया है। 2022 में भारत 135वें स्थान पे था, वहीं इस बार सूचकांक में 126वें स्थान पर है। वहीं लगातार पाँचवें वर्ष अफगानिस्तान सबसे निचले पायदान पे है, एक स्थान पे। सागर निधि अभी हाल ही में चर्चा में है। क्या है ये? तो भारत का अनुसंधान पोत है। बांग्लादेश और मॉरिशस के वैज्ञानिक इस संयुक्त अभियान में अभी हाल ही में शामिल हुए, इसलिए चर्चा में आया। हरियाणा, यहाँ हरियाणा की टीम ने भोपाल में आयोजित, भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी, यहाँ पर आयोजित छठे युवा महिला राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप जीत ली है। पाँच स्वर्ण सहित कुल तेरह पदक हरियाणा ने अपने नाम किए। यूक्लिड मिशन, ये यूक्लिड एक गणितज्ञ थे, उनके नाम पर इस मिशन का नाम रखा गया है। यूरोपीय अंतरिक्ष उपग्रह का नाम है यूक्लिड, और ये किस लिए भेजा गया है? डार्क मैटर की खोज के लिए। डार्क मैटर ऐसा माना जाता है कि जो अंतरिक्ष है, पूरा ब्रह्मांड है, उसका केवल पाँच प्रतिशत ही दृश्य है, बाकी 95 परसेंट जो भाग है वो डार्क मैटर से बना हुआ है। तो उसी की खोज के लिए यूक्लिड मिशन भेजा गया है ताकि ब्रह्मांड के जो अथाह रहस्य हैं उनका कहीं से कोई सुराग मिल सके। ड्रीम इलेवन आप सबको पता ही है, बीसीसीआई द्वारा भारतीय टीम का मुख्य प्रायोजक इसको घोषित कर दिया गया। तीन वर्ष अब ये भारत, भारतीय टीम जो क्रिकेट टीम है उसके टी शर्ट पर रहेगा। तो ड्रीम इलेवन बीसीआई, बीसीसीआई द्वारा भारतीय टीम का मुख्य प्रायोजक घोषित किया गया है। अक्षर क्या है? अक्षर एक नदी क्रूज है दोस्तों। अहमदाबाद साबरमती नदी पर वो जो रिवर फ्रंट है उसके पास ये चलाया जाएगा। गृह मंत्री अमित शाह द्वारा इसको लॉन्च किया गया। तो अक्षर क्या है? नदी क्रूज है। किस नदी पर? साबरमती नदी पे। कहाँ पे लॉन्च हुआ? अहमदाबाद में, गुजरात में। तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।